नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Chalte Chalte चैनल पर। मैं आपका दोस्त अमित आज आपको एक ऐसी हकीकत दिखाने जा रहा हूं जो कि आपको जाननी बहुत ज़रूरी है। जिस दिन मैंने ये वीडियो शूट किया था उस दिन टेम्परेचर था 38 डिग्री सेल्सियस। अब 38 डिग्री सेल्सियस पर जर्सी गाय की, HF गाय की क्या हालत होती है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। और उसके साथ में ही बगल वाले खूंटे से बंधी हुई देसी नस्ल की साहिवाल गायें वो कैसे अपने जो है 38 डिग्री सेल्सियस पर कैसे रहती है और जर्सी कैसे रहती है, उसकी क्या फिजिकल कंडीशन हो जाती है और हमारी की क्या कंडीशन रहती है, आज मैं वो आपको दिखाने वाला हूँ। अक्सर मैं कहता हूँ कि देसी गायें रखो, देसी गायें रखो। बहुत से लोग कहते हैं कि आपका इसमें कुछ स्वार्थ है। हाँ, मेरा स्वार्थ है दोस्तों, मेरा स्वार्थ है। मेरा स्वार्थ ये है कि मेरे जो देशवासी हैं, मेरे जो बंधुजन हैं, उनका स्वास्थ्य अच्छा रहे, वो अच्छा दूध पिएं, वो एक स्वस्थ गाय का दूध पिएं और स्वस्थ रहें। और दूसरा मेरा स्वार्थ ये है कि जो हजारों सालों से जो वंश, गौवंश वो हमारे साथ चला रहा था, वो हमारे साथ बना रहे, आने वाली पीढ़ियों के साथ बना रहे, वो लुप्त न हो जाए। मेरा दूज-, दूसरा जो स्वार्थ है, दूजा स्वार्थ मेरा ये है। अब देखिए, आपने खुद देख रहे हैं आप कि 38 से 40 डिग्री टेम्परेचर होने पर क्या हालत इनकी हो जाती है, वो भी छांव में। ये छाया में है, अंधेरे, वीडियो क्वालिटी थोड़ी डाउन है क्योंकि यहाँ पर लाइट कम थी, मैं अंधेरे में हूँ और उससे बाहर रोशनी है, तो वीडियो क्वालिटी थोड़ी डाउन हो सकती है। लेकिन अगर मैं इस गाय को धूप में बांध दूँ तो इसका क्या हाल होगा आप खुद देख लें। और अगर हम अपनी साहिवाल को या हरियाणा को, थारपारकर को, कांकरेज को, राठी को, गिर को, रेड सिंधी को, किसी भी नस्ल की जो देसी गायें हैं उनको हम अगर, अ, धूप में भी छोड़ देंगे खुली तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो ऐसे ही जुगाली करती रहेगी धूप में भी। 38 से 40 डिग्री टेम्परेचर पे कुछ नहीं होता इनका। और अगर इसको धूप में आज अगर इसको छोड़ दिया जाए तो इसको ग्लूकोज की 4 बोतल चढ़ानी पड़ेंगी। तो दोस्तों, मेरा कहने का यही मतलब है कि आपके और आपके परिवार के लिए जो अच्छा दूध है वो हमारी देसी नस्लों का दूध है, ना कि जर्सी गाय का दूध। अगर आपको कुछ देसी गाय का नहीं मिलता है तो भैंस का लीजिए, अगर भैंस का नहीं मिलता है तब आप जो है इनका दूध ले सकते हो। लेकिन अगर आपको बकरी का दूध मिलता है तो बकरी का पहले ले लो, इसका बाद में लेना।
तो मेरा आपसे यही निवेदन है कि आप स्वस्थ रहें, खुश रहें और देसी जो नस्ल की गायें हैं उनको आप पालन करें और उनका दूध आप अपने बच्चों को, अपने परिवार को आप पिलाएं। धन्यवाद।